अस्सलाम वालेकुम, आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपको डब्बे वाली जेली बनाना सिखाऊंगी। मैंने तीन तरह के फ्लेवर ले लिए, एक ऑरेंज फ्लेवर ले लिया है, मैंगो फ्लेवर ले लिया है और स्ट्रॉबेरी फ्लेवर ले लिया है। आपको जौन सा Fruit पसंद है, जौन सा फ्लेवर पसंद है जेली में, आप वो वाले ले सकते हैं। अब एक पैन लेकर हम उसमें दो कप पानी का शामिल करके इसे बॉईल होने के लिए रख देंगे। अब आप देख सकते हैं कि पानी बॉईल होने लग पड़ा है। अब हम इसमें पहले मैं ऑरेंज फ्लेवर का पाउडर शामिल करने लगी हूँ। चम्मच लेकर हम जेली का पाउडर थोड़ा थोड़ा पानी में शामिल करते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे ताकि ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, इसमें कोई डलिए ना रह जाए। अगर ये अच्छी तरह से मिक्स नहीं हुआ तो ये जेली अच्छी तरह से जमेगी नहीं। जब हम जेली मिक्स करेंगे तब आँच चलती रहेगी। और मिक्स करने के बाद एक मिनट के लिए पका लेंगे फुल आंच पे ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए। अब आप देख सकते हैं कि ये अच्छी तरह से पक गई है, अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो गया सारा पाउडर इसमें। और बाकी दो जेलियों को भी ऐसे ही पका लेंगे। कोई सा भी शेप का डब्बा लेकर हम उसमें जेली शामिल कर देंगे और इसे ठंडी होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडी हो जाएगी तब हम इसे कवर करके फ्रिज में रख लेंगे दो से तीन घंटे के लिए। अब तीन घंटे हो चुके हैं, आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरह से जम गई है। अब आप इसे सर्व कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें मेरी और नई रेसिपी देखने के लिए। अल्लाह हाफिज़।